सो हेलो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पर dj setup के बारे में, जो कि हमारे पास रहेगा दो LA Monitor और यहाँ पर हमारे पास रहेगा चार टॉप जो कि बाईस छब्बीस में रहेगा, प्लस उसके लिए एम्पलीफायर रहेगा, मतलब सभी के लिए अलग अलग एम्पलीफायर रहेगा और बारह सौ वाट का चार बेस रहेगा हमारे पास, जो कि कंप्लीट रहेगा फ्रंट में। और यहाँ पर हमारे पास एम्पलीफायर रहेगा MT1601। सभी का प्राइस आपको कितना पड़ जाता है ये सारी चीज़ हम यहाँ पर जानने वाले हैं इस वीडियो में। जैसे कि LA Monitor का प्राइस आपको कितना पड़ जाएगा, और यहाँ पर भाई का Comment आप देख सकते हो, राम भाई का Comment है, ब्रो एक मेरा रिक्वेस्ट है पूरा कर दो, मैंने पुराना सेटअप बेच दिया, नया लेना है, आल P R D speaker, 400 watt speaker, S R X 725 stage monitor, दो LA Monitor, चार टॉप बाईस छब्बीस एंड चार फ्रंट बेस बारह सौ वाट, एक MT1601 amplifier और यहाँ पर है C A twenty amplifier and C A बारह का टोटल प्राइस बताइए ब्रो प्लीज़। जैसा कि यहाँ पर इन्होंने लिखा है सी ए ट्वेंटी और सी ए बारह, MT1601 तो काफ़ी अच्छा है यहाँ पर एम्पलीफायर आपके लिए, लेकिन जो आपने सी ए ट्वेंटी रखा है जिसमें आप यहाँ पर चार टॉप बाईस छब्बीस चलाएंगे तो यहाँ पर उसमें काफ़ी अच्छा चल जाएगा, लेकिन यहाँ पर लंबे समय तक अगर आप चलाना चाहते हो तो टू ओम्स के ऊपर ना यूज़ करें, काफ़ी बेटर रहेगा आपके लिए। आप फोर ओम्स के ऊपर चलाएं, जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर आप देख ही सकते हो, दो सी ए बारह एम्पलीफायर आपको लेना है बाईस छब्बीस चार टॉप को चलाने के लिए। और यहाँ पर जो आपका और यहाँ पर जो आपका रहेगा LA Monitor जो कि 400 वाट में है, वो भी पी आर डी ओ में है, तो आप यहाँ पर Rx2000 ले सकते हो जो कि Nx Audio की तरफ से आता है, या फिर Rx3000 भी ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको पी आर डी ओ का स्पीकर लेना है 400 वाट में, तो आप Rx2000 ले सकते हैं। सी ए बारह लेंगे तो यहाँ पर ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा, तो स्पीकर्स जो है जल सकता है। तो चलिए फुल डिटेल्स के साथ हम बात करेंगे, प्राइस अलग-अलग मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर जो है LA Monitor जो आपका रहेगा 400 वाट में, इनका कहना है कि आल पी आर डी ओ स्पीकर, मतलब सभी में पी आर डी ओ स्पीकर्स रहेंगे। तो यहाँ पर पी आर डी ओ स्पीकर रहेगा 400 वाट में, जो कि यहाँ पर LA Monitor में रहेगा। दो पीस इनको लेना है, मतलब एक एक मतलब दो पीस हो जाता है सिंगल सिंगल। और यहाँ पर जो इसका प्राइस रहेगा वो लगभग चौंतीस हज़ार के आसपास, तीस हज़ार से ऊपर ही जाएगा आपका प्राइस। और यहाँ पर आप काफ़ी अच्छे तरीके से बना सकते हैं, जो कि मैं जो इसका प्राइस बता रहा हूँ वो बेस्ट क्वालिटी में आपको प्राइस बता रहा हूँ, जो कि काफ़ी सही रहेगा। और जो उनका उसके लिए आपको एम्पलीफायर जो लेना है वो आपको लेना है Nx Audio का Rx3000 आप ले सकते हो, जो कि इसका जो प्राइस रहेगा वो लगभग पच्चीस हज़ार के आसपास आपको पड़ जाएगा। प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है, सभी मार्केट में अलग-अलग प्राइस होते हैं। और वही हम बात करेंगे चार टॉप के लिए, जो कि बाईस छब्बीस आपको लेना है, जो कि पी आर डी ओ की तरफ से ही आता है बाईस छब्बीस, जो कि हज़ार वाट ए एस पावर में आता है।
कंपनी 600 वाट आरएमएस बोलती है, चार इंच वॉइस कोइल में आता है। और अगर हम बात करते हैं डुअल टॉप बनाते हैं, मतलब चार टॉप अगर हम बनाते हैं एस आर एक्स सात सौ पच्चीस कैबिनेट में, जो कि कस्टम रहेगा और काफ़ी बेस्ट क्वालिटी में रहेगा, तो यहाँ पर लगभग एक लाख चालीस हज़ार के आसपास में आप बना सकते हो। एक टॉप आपका लगभग बत्तीस से पैंतीस हज़ार के आसपास में आपका बन जाता है। तो यहाँ पर पैंतीस हज़ार आप पकड़ के चलिए, अगर काफ़ी अच्छे क्वालिटी का आप बनाते हो तो पैंतीस हज़ार में आप बाईस छब्बीस का डुअल टॉप यहाँ पर एक टॉप कंप्लीट बना सकते हो। और यहाँ पर एक लाख चालीस हज़ार आपका बन जाता है कंप्लीट चार टॉप का। वहीं हम बात करेंगे इसके लिए एम्पलीफायर हमें कौन सा लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप Sound Standard अगर आप लेना चाहते हो तो Sound Standard में आप CA12 ले सकते हो, जो कि दो एम्पलीफायर रहेगा और काफ़ी अच्छा साउंड आपको मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर दो टॉप एक एम्पलीफायर में चलेगा और दो टॉप दूसरे एम्पलीफायर में चलेगा, फोर ओम्स के अंदर चलेगा, जो कि काफ़ी बेस्ट क्वालिटी और काफ़ी अच्छा साउंड आपको देखने को मिल जाएगा। और वहीं हम बात करेंगे बारह सौ वाट के चार बेस के ऊपर, तो यहाँ पर बारह सौ वाट के चार बेस अगर आप पी आर डी ओ का लेते हो बारह सौ वाट ए एस पावर में, तो आप यहाँ पर एम टी सोलह जीरो एक मत लीजिए, आप एम टी बारह जीरो एक ले सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा आपको साउंड दे देगा। तो यहाँ पर अगर आप बारह सौ वाट का चार बेस लेते हो ए एस पावर में, तो यहाँ पर एम टी सोलह जीरो एक आप ना लीजिए, एम टी बारह जीरो एक लीजिए। अगर आपको एम टी सोलह जीरो एक ही लेना है तो यहाँ पर आप पी आर डी ओ का पंद्रह सौ वाट का ए एस पावर वाला लीजिए। जैसे कि आप पी आर डी ओ का एक हज़ार we to speaker ले सकते हो, जो कि सी अठारह एक हज़ार we to अभी नया वर्जन भी आ चुका है, तो आप न्यू मॉडल वाला भी ले सकते हो, जो कि सोलह सौ वाट ए एस पावर में आता है और काफ़ी अच्छा पंच और काफ़ी अच्छा बेस आपको उस स्पीकर में देखने को मिल जाता है। साढ़े चार इंच वॉइस कोइल में आता है इन आउट में, और यहाँ पर पंद्रह सौ वाट सॉरी सोलह सौ वाट ए एस पावर आता है, जो कि न्यू मॉडल में स्पीकर जो है उसका हम बात कर रहे हैं। तो अगर आप उस टाइप का स्पीकर यूज़ करते हो तो आपका जो प्राइस है वो लगभग अस्सी से नब्बे हज़ार के आसपास में आप चार बेस बना सकते हो, डुअल या फिर फ्रंट भी आप बना सकते हो, सॉरी सिंगल भी आप बना सकते हो, जो कि इनको फ्रंट में चाहिए। तो आपको जैसा भी बनाना है डुअल में बना सकते हो, सिंगल में भी आप बना सकते हो चार बेस। तो यहाँ पर लगभग नब्बे हज़ार के आसपास में आप पकड़ के चलिए, प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है। अगर आप यहाँ पर एक हज़ार we to use करते हो न्यू वाला, अगर न्यू मॉडल वाला लेते हो तो लगभग पचासी नब्बे हज़ार पड़ेगा। अगर ओल्ड मॉडल वाला आपको मिलता है एक हज़ार we to तो आपका जो है प्राइस वो लगभग लगभग अस्सी हज़ार के आसपास में आप बना सकते हो। और वहीं हम बात करें एम टी सोलह जीरो एक, जो कि एम टी सोलह जीरो एक आपके लिए बेस के लिए एम्पलीफायर रहेगा और इसका जो प्राइस रहेगा वो लगभग तिरपन से पचपन हज़ार के आसपास, पचपन हज़ार में आपको एम्पलीफायर मिल जाएगा। सभी मार्केट में अलग अलग प्राइस होते हैं, तो अपने मार्केट में प्राइस जो है पता कर लीजिएगा। और यहाँ पर हम बात करेंगे आपको कैसे चलाना है, तो यहाँ पर दो स्पीकर एक चैनल में, दो स्पीकर दूसरे चैनल में, मतलब हम कह सकते हैं दो दो बेस एक एक चैनल में आपको चलाना है, जो कि काफ़ी बेस्ट रिजल्ट और काफ़ी ज़्यादा बेस आपको इस एम्पलीफायर में देखने को मिल जाएगा। जो कि क्लास एच का एम्पलीफायर है, डंपिंग फैक्टर इसमें एक हज़ार मिल जाता है, जो कि काफ़ी पावरफुल एम्पलीफायर है। और वहीं हम बात करेंगे कि इसका जो प्राइस रहेगा, मतलब टोटल प्राइस अगर हमारा देखते हैं dj setup का, तो लगभग इसका प्राइस जो है वो लगभग चार लाख के अंडर में आप बना सकते हो, जो कि कोई दिक्कत नहीं आएगी, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आपको देखने को मिल जाएगा। अगर हम बात करेंगे यहाँ पर टोटल प्राइस के बारे में, अगर आप एक हज़ार we to के साथ बनाते हो, अस्सी हज़ार में कंप्लीट बना लेते हो, तो यहाँ पर जो इसका प्राइस रहेगा वो लगभग चार लाख के आसपास में आपको मिल जाएगा। मतलब चार लाख के आसपास में आप इतना सेटअप बना सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छे क्वालिटी में रहेगा। और वहीं हम बात करेंगे मिक्सर, तो मिक्सर आप लाइव के लिए लेना चाहते हो या फिर डीजे के लिए लेना चाहते हो या फिर आपको कौन सा मिक्सर पसंद है, तो उस हिसाब से आपका जो प्राइस है वो आप यहाँ पर ऐड करेंगे, जो कि चार लाख से ऊपर ही आपको पड़ने वाला है इतना सारा सेटअप। प्लस इसमें जनरेटर रहेगा, उसमें आपको पूरा वायरिंग पूरा सेटअप करना पड़ेगा, लाइटनिंग करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे क्वालिटी का लेते हैं तो आपका प्राइस जो है थोड़ा बहुत और भी ज़्यादा बढ़ेगा। जनरेटर का भी आप यहाँ पर जो है आप ऐड कर सकते हैं। अगर हम बात करेंगे इतना सारा सेटअप को चलाने के लिए कितना केवीए का जनरेटर लेना पड़ेगा, तो यहाँ पर इतना सारा सेटअप को चलाने के लिए कम से कम आप यहाँ पर पंद्रह केवीए का जनरेटर यूज़ कर सकते हो, जो कि काफ़ी सही रहेगा। और अगर पंद्रह के वी का यहाँ पर प्राइस वीडियो देखना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, या फिर आप चैनल में भी चेकआउट कर सकते हो। आपको पंद्रह के वी का जनरेटर का प्राइस और उसमें कितना लोड डालना है वो सारी चीज़ आपको जो है डिटेल्स के साथ वीडियो मिल जाएगा चैनल में, आप चैनल को चेकआउट कर लीजिएगा। और बात करेंगे यहाँ पर बहुत सारे वीडियो आपको मिलेंगे। अगर आप यहाँ पर बहुत सारे वीडियो देखना चाहते हैं और आपको सर्च करने में दिक्कत होती है तो आप यहाँ पर देखेंगे, जैसे ही आप यहाँ पर चैनल में जाते हो, चैनल में आप जाइए, फिर यहाँ पर होम आएगा, फिर वीडियो आएगा, फिर वैसे ही आपको प्ले लिस्ट मिलेगा। वहाँ पर अगर आप जाते हो प्ले लिस्ट में, तो प्ले लिस्ट में आप देखेंगे तो यहाँ पर सभी का फाइल बनाया हुआ है डीजे सेटअप के ऊपर, और यहाँ पर जनरेटर के ऊपर बारह इंची स्पीकर, यहाँ पर आपको पंद्रह इंची स्पीकर, bass speaker, amplifier, Ahuja सभी का अलग-अलग यहाँ पर बनाया हुआ है। जनरेटर का भी वीडियो उसमें मिलेगा। जनरेटर के अगर जनरेटर फाइल में जाएंगे तो सभी का जनरेटर का प्राइस और बहुत सारे रिव्यू वगैरह देखने को मिलेंगे उसमें। और अगर आप स्टेबलाइज़र में जाते हो तो स्टेबलाइज़र का भी उसमें जो है आपको प्राइस से लेकर फुल डिटेल्स आपको उसमें देखने को मिल जाएगा। तो आप प्ले लिस्ट से भी यहाँ पर सर्च कर सकते हो या फिर यहाँ से चेकआउट कर सकते हो, आपको काफ़ी इजी होगा। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल में अगर अभी तक नए आए हैं तो Subscribe करके बेल आइकन कॉल में सेट कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।